Hanuman ji Bageshwar वाले महाराज। ये धाम स्थित है मध्य प्रदेश के छतरपुर जिले के राजनगर तहसील में बसे गांव गढ़ा में। ऐसा कहते हैं कि bageshwar dham में जाने वाले हर श्रद्धालु पर bageshwar dham महाराज और bageshwar dham हनुमान जी की कृपा होती है और बिना नाम, पता और समस्या बताए ही श्रद्धालुओं के मन की बात जान ली जाती है और उनका समाधान भी हो जाता है। चलिए जानते हैं वहाँ के पीठाधीश धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री जी कौन है। शास्त्री जी के दादाजी एक सिद्ध संत थे जिनका नाम भगवान दास गर्ग था। वो निर्मोही अखाड़े से जुड़े हुए थे। वे भी दरबार लगाते थे। पंडित जी उनको अपना गुरु मानते थे और उन्होंने वहीं से ही भक्ति शिक्षा ली। दादाजी ने उन्हें रामायण और भागवत गीता का पाठ सिखाया था। दादाजी के स्वर्गवास होने के बाद शास्त्री जी पर हनुमान जी और उनके दादाजी की ऐसी कृपा हुई कि वो हनुमान जी की भक्ति साधना और पूजा करने लगे, साथ ही लोगों के दुखों को दूर करने लगे और आज वो लोगों के कुछ कहने से पहले ही उनके मन की बात बता देते हैं और समाधान देकर bageshwar dham में पेशी मांगते हैं। उनका ये अंदाज एकदम अलग है। चलिए आपको दिखाते हैं उनके चमत्कार के कुछ अंश।
बच्ची बैठी, बहन जी बैठी हैं, वो हाथ खड़ा करो बहन। हाँ खड़ी हो जाओ। हाँ जो अभी हाथ खड़ा किया, आ जाओ, आओ बहन। ये लाला साथ में है क्या? आजा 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 आजा, दोनों आजा, दौड़ के आजा। माइक लो।
हरिओम महाराज जी।
कहाँ से आए हैं? थोड़ा नजदीक आ जाओ, अच्छे से बैठ जाओ, थोड़ा नजदीक आ, और नजदीक। ये दोनों नारियल उठा के यहां रख देना जरा। कहाँ से हो?
लुधियाना से जी। लुधियाना, लुधियाना, पंजाब
हरियाणा, लुधियाना, पंजाब में है ना।
जी।
एक सूचना है, इनको देख करके हमें याद आया, Delhi में मास्क का नियम शुरू हो गया है और हमारा प्रार्थना है कि सरकार का हम आप भी साथ दें, मास्क जरूर लगा करके बैठे। आपने देखा नहीं, हम लगा के आते हैं मंच पर। बोलो क्या बात,
जी बहुत देर से काम टोटली बंद हो गया।
क्या का काम है?
मैं गाना सिंगर हूँ, मैं
और बोलो, आप तो बोलते रहो, हम बोलते जाएंगे।
सिंगर भी हूँ एक्टर जी।
और कोई प्रश्न?
कर्जा बहुत हो गया।
इसमें 3 प्रश्न आपके आए, आप ये मास्क निकाल लो।
पहला, स्वास्थ्य ठीक नहीं रहता, तनाव स्ट्रेस बना हुआ है लगातार, नंबर 1। नंबर 2, धन की तंगी है, वर्तमान में कर्ज से जूझ रहे हैं, काम सफल नहीं हो रहा है। नंबर 3, गायकी के काम के प्रोग्राम को बांध दिया गया है, चल नहीं रहे हैं, स्टेज शो करते हैं,
जी जी
यही करते हैं, बंधन कर दिया गया है, चौकी की गई है, आगे तेज गति के साथ चलेंगे, अच्छे से गा पाएंगे, आशीर्वाद है।
जी।
बोलो क्या बात,
मुझे अपने लिए तो नहीं बाबा जी, मेरे एक दोस्त हैं, मित्र हैं, दीपशिखा।
क्या चाहते हैं उन्हें?
पिछले 2 साल से वैसे परेशान है। पहले उनको कैंसर था, पहले ब्रेस्ट कैंसर था उनको, तो अब पिछले 2-3 महीने से ठीक हो गई थी, लेकिन 2-3 महीने से ना वो बिल्कुल बेशुद्ध है, बल्कि ना कुछ खाती हैं ना कुछ पीती हैं।
हाँ हाँ हाँ, कोई बात और कोई बात?
बस पंडित जी मेरा ये है कि
आपका भी एक प्रश्न लिखा, धन तंगी आपकी दूर होगी, मित्र की अर्जी लेकर आए हैं, वर्तमान में कोमा जैसी स्थिति में है, कोमा की स्थिति में है, शून्यपन है, शिथिल हो गए हैं, ब्रेन की समस्या मित्र को बन गई है, वह पैर व शरीर में शून्यपन आ गया है, उनको पूर्ण आराम नहीं लगना है, उन्हें न पूर्ण ठीक होना है, पर कुछ राहत हम पहुंचवा देते हैं और उनकी सेवा करें, हमारी भाषा समझ जाएं, बालाजी लाज रखें, आशीर्वाद है।
जी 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 बिल्कुल जी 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 नहीं लग रहा जी, नहीं जी।
गुरुजी हम बहुत परेशान हैं।
देखिए कुछ ऐसा राज है जिस कारण से हम माइक से नहीं बोल सकते, शब्दों में बोल दें चलेगा जी।
गुरुजी अगर को आप माइक से नहीं बोलेंगे आज तो उन्हें इंसाफ नहीं मिलेगा, इंसाफ नहीं मिलेगा आज उन्हें, यदि आप नहीं बताएंगे तो।
बात ठीक है आपकी, लेकिन हमें भी अपनी मर्यादा बना करके चलना है।
हाँ गुरुजी। नहीं गुरुजी हम बहुत उससे आए हैं।
धाम आप अपनी जगह ठीक है, हमारी भी सुनिए।
हाँ गुरुजी, और मेरे बच्चे
रुकावट जी
बहुत परेशान हैं और हमारे घर में बहुत दिक्कत है गुरु।
ठीक है, हम सुनत जाओ, आप सुनत भर जाओ, आप बैठो।
ठीक है गुरुजी।
रुकावटें घर में बनी, उठा पटक भयंकर मची, बच्चों की बुद्धि ठीक नहीं रहती, पूरा विरोध में परिवार लगा हुआ है, विरोध में परिवार है, माइक करे रहिए, हाँ या ना करें।
हाँ
विरोध में पूरा परिवार लगा हुआ है, भूत विद्या तंत्र जिंद बाधा का प्रयोग किया, पति की मृत्यु पर पूछने आई हैं कि किसने किया है, किसका हाथ है, राज खुलवाने आई हैं, आज तक राज नहीं खुला, ऐसी अर्जी लेकर आप दरबार में।
जी हाँ, जी हाँ, जी हाँ, जी हाँ, हाँ गुरुजी बिल्कुल सत्य।